हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली News है, Elon Musk ने Grok निकाल दिया है जो कि AI bot है। ChatGPT का rival कहा जा रहा है इसको। मैंने बहुत सारे थ्रेड्स भी देखे जहाँ पर इसके बारे में डिस्कशन हो रहा था, उल्टी सीधी चीज़ें पूछ रखी थी। मैंने एक देखा जहाँ पे कोकीन बनाने का फॉर्मूला टाइप पूछा जा रहा था और बहुत ही स्मार्ट तरीके से आंसर दिया इसने। मतलब नॉर्मल जैसे ChatGPT वगैरह वो सीधा मना कर देते हैं, सॉरी ये मेरी लिमिटेशन से बाहर है, पर ये एक ह्यूमरस जवाब दे रहा है जो कि बहुत <laughs> मस्त था। बाकी इसके पास में एक बहुत बड़ी एडवांटेज रहने वाली, क्योंकि ट्विटर के साथ में लिंक है, तो ट्विटर के ऊपर सारी News अपडेटेड सारी चीज़ें आती है, तो ये बहुत ज़्यादा अप टू डेट रहने वाला है विद फैक्ट्स। पर देखते हैं फेक News से कहीं ट्रेन ना होने लग जाए, किस तरीके से ये काम करेगा आने वाले टाइम में, बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है। अगर मैं China के AI पायनियर काई फू ली की बात करके चलूँ तो उनकी जो स्टार्टअप है आठ महीने में बिलियन डॉलर बन गई, यूनिकॉर्न बना लिया उन्होंने। रिसेंटली ही उन्होंने एक open source large language model को निकाला था जो कि बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है, ज़्यादा पैरामीटर्स पे ट्रेन नहीं है पर फिर भी अच्छे नंबर्स निकाल के आ रहा है। और इसका फोकस है China के ऊपर फोकस किया हुआ लार्ज लैंग्वेज मॉडल, और ऐसा ही मुझे लगता है India के अंदर भी एक बहुत बड़ी नीड है इस टाइम पे। अब बात करते हैं बुरी खबर के बारे में। सबसे पहली चीज़ जो ऑयल के प्राइसेस है वो एक सौ दस डॉलर पहुंचते हुए दिखाई दी है। इसकी वजह से मॉर्गन स्टैनली का कहना है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ सकते हैं फिर से। उनका कहना है कि 50 पॉइंट्स इन्फ्लेशन बढ़ सकता है, जिसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट के ऊपर 30 बेसिस पॉइंट का फर्क पड़ सकता है। और एक सौ दस डॉलर पर बैरल अभी खत्म होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, लग रहा है प्राइसेस और भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि सऊदी अरेबिया रशिया की बात करके चले तो अभी भी वो ऑयल कट्स को कंटिन्यू रखने की बात कर रहे हैं। अब देखो एक जगह पे चल रही है वॉर, वॉर के चक्कर में रशिया लड़ रहा है तो वहाँ से ऑयल की सप्लाई के ऊपर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन लगे हुए थे। दूसरा अभी गल्फ के अंदर भी पंगा सुनने में आ रहा है कि बढ़ सकता है, अगर ऐसा कुछ हो जाएगा तो ऑयल भाई और सस्ता हुआ दिखाई देगा। तो ये बहुत गलत चीज़ होने वाली है। सबके सब सोच रहे थे सिचुएशन सही होगी, ऑयल के प्राइसेस कहीं ना कहीं हर चीज़ को बढ़ाएगी, इन्फ्लेशन, ट्रांसपोर्टेशन, लॉजिस्टिक्स, जिसकी वजह से आपका फूड इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, सब कुछ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। अब बुरी खबर की बात ही कर रहे हैं तो इंडियन स्टार्टअप्स की भी बात ही कर लेते हैं। अगर हम Dunzo की बात करके चले तो फाइनेंशियल ईयर 23 के अंदर 1800 करोड़ का लॉस रिपोर्ट किया है उन्होंने। और मैं रेवेन्यू की बात करके चलूँ तो रेवेन्यू इनका फोर एक्स से ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। पता है कहाँ तक पहुँच गया है? 226 करोड़ तक। पहले 54 करोड़ होता था, वो 226 करोड़ तक इनका रेवेन्यू पहुंच गया है। मतलब इतना इन्होंने कमाया है, प्रॉफिट की बात ही नहीं हो रही है। और लॉस आप 1800 करोड़ की बात कर रहे हो, मतलब माइनस सिक्स सेवेंटी सेवन परसेंट का एबिटा मार्जिन। भाई मजाक ही चल रहा, समझ में नहीं आ रहा। और अभी रिसेंटली ये फंडिंग की बातें भी चल रही थी, ये डाउन राउंड कर सकते हैं, 800 मिलियन डॉलर की वैल्यूएशन के ऊपर 200 मिलियन डॉलर ये रेस कर सकते हैं। बाकी जितना बुरा इनका हाल है, 200 मिलियन डॉलर तो ये बहुत जल्दी खत्म कर देंगे। अगर मैं दूसरी लॉजिस्टिक कंपनी Delhivery की बात करके चलूँ तो उनके जो लॉसेस है वो परसेंट घटते हुए दिखाई दिया है ईयर ऑन ईयर, और वो पहुंच गए हैं 102 करोड़ के ऊपर, जो कि पहले 250 करोड़ से ज़्यादा थे। और यहाँ पे हम क्वार्टर लेवल पे बात कर रहे हैं, क्वार्टर टू की, मतलब ओवरऑल आप कह सकते हो कि 300-400 करोड़ का तो लॉस रिपोर्ट करेगी ही। हाँ, इनका एबिटा मार्जिन इंप्रूव होता हुआ दिखाई दिया है, सब कुछ इंप्रूव होता हुआ दिखाई दिया है, पर लॉस तो अभी भी बहुत ज़्यादा है। बाकी अगर Delhivery की बात करके चले तो अभी फ्यूचर में एक्विजिशन का भी प्लान कर रहे हैं, वो 4.75% स्टेक्स ले रहे हैं फैल्कन ऑटोटेक के 52 करोड़ के अंदर, और पहले भी इनके पास में कुछ स्टेक्स थे जो कि मिला के अब इनकी 40% के आसपास स्टेक्स बन जाएंगे। अब ये फैल्कन ऑटोटेक करता क्या है, ये ऑटोमेशन प्रोवाइड करता है वेयर हाउसिंग के अंदर, मतलब गोदाम के अंदर, जिसकी वजह से आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है और खर्चे कम हो जाते हैं। अगर हम Delhivery के सीईओ की बात करके चले तो उन्होंने कहा है कि 15% year on year festiveseason के ऊपर ग्रोथ देखा है ई कॉमर्स ने। और दूसरी साइड पे अगर हम उड़ान की बात करके चले तो उड़ान भाई आईपीओ निकालने वाला है 2025 के अंदर, और उसके चक्कर में अपनी कॉस्ट अभी से कम करने की कोशिश कर रहा है। उनका प्लान है 18 महीने के अंदर हम प्रॉफिटेबिलिटी अचीव करेंगे। अब देखते हैं कब तक कर पाते हैं, क्योंकि देखो सिंपल सी बात, अब सब इन्वेस्टर्स को, एटलीस्ट रिटेल इन्वेस्टर को प्रॉफिटेबल कंपनियों में ही इन्वेस्ट करना है। और हम अभी की बात कर रहे हैं ये, और फ्यूचर के अंदर 2025 की अगर बात करके चले तब तक तो मुझे लगता है रिटेल इन्वेस्टर और ज़्यादा एजुकेटेड हो चुका होगा और भी उसको बहुत सारी समझ आ चुकी होगी। अभी रिसेंटली उड़ान ने फाइनेंसिंग के ऊपर भी फोकस किया है, जहाँ पे वो फिनटेक यूनिट से लोगों को वर्किंग कैपिटल लोन दे रहे हैं, जैसे कि शॉपकीपर्स हो गए, बिजनेस हो गए उनको। और कंपनी का ऐसा मानना है कि यहीं से हमारा प्रॉफिट बनता हुआ दिखाई देगा। अब अगर मैं शार्क टैंक की बात करके चलूँ तो शार्क टैंक को रॉनी स्क्रूवाला, जो कि अपग्रेड के फाउंडर है, जो कि मूवी प्रोड्यूसर भी है, एको के जो सीईओ है वरुण दुआ, एडलवाइज म्यूचुअल फंड की राधिका गुप्ता, उन सब ने ज्वाइन किया है। इस टाइम पे जो शार्क टैंक आने वाला है ना, उसके अंदर 12 से ज़्यादा शार्क्स हो सकते हैं, जिसके अंदर रितेश अग्रवाल, दीपेंद्र गोयल, अजहर इकबाल, सब के सब हो गए। बाकी पहला शार्क टैंक का सीजन बहुत इंटरेस्टिंग था क्योंकि नई चीज़ थी। सेकंड में मुझे उतना मज़ा नहीं आया, सही बताऊँ तो। स्टार्टिंग में मैं देख रहा था, बाकी मिड वे के अंदर मैंने देखना छोड़ दिया था, उतना ज़्यादा नहीं देखा। अब लेट्स सी थर्ड सीजन कैसा होता है। बाकी मुझे एक्साइट नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों, आपको कर रहा है नहीं कर रहा है, नीचे कमेंट में बताना। अगली खबर Policybazaar की है, तो उनका जो क्वार्टर टू का लॉस है वो 89% घटता हुआ दिखाई दिया है। ईयर और ईयर बात करके चले 21 करोड़ पे पहुंच गया है। तो ठीक है, 21 करोड़ का लॉस कर रहे हो फिर भी अच्छी बात नहीं है, पर इम्प्रूव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। 89% रिडक्शन आया है इनके नेट लॉस के अंदर, सेम क्वार्टर पिछले साल से कंपेयर करके चले 187 करोड़ का था जो कि 21 करोड़ तक आया है। ठीक है, इंप्रूव होता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरी साइड पे अगर हम अडानी ग्रुप की बात करके चले तो वो जो अडानी विलमार है ना, उसके अंदर अपने स्टेक्स को बेच सकता है। इनके पास में 43.97% स्टेक है अडानी विलमार के, और कहा जा रहा है ढाई से तीन बिलियन के बीच में इन स्टेक्स को ये बेच सकता है। और अगर मैं अपनी बात करके चलूँ तो भाई मुझे लगता था कि अडानी विलमार का जो मेन बिजनेस है ना वो यही फॉर्च्यून ऑयल ऑयल है, क्योंकि वही मुझे दिखाई देता है। बाकी अभी के टाइम पे इनका जो फोकस है ना वो नॉन कोर बिजनेस से हटने का है, मतलब ये इनका फॉर्च्यून ऑयल जो हम सोचते हैं कोर बिजनेस है वो नहीं है, अडानी एंटरप्राइजेस है वो है इनका कोर बिजनेस। और ये चीज़ क्यों हो रही है, क्योंकि जब से हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई थी उसके बाद से इनके फंड मार्केट से मिलने उतने आसान नहीं रहे। उसके बाद से ही अडानी ग्रुप अपने थ्रू ही जितना पैसा रेस कर सकता है वहीं से रेस करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि मार्केट से ये बहुत ज़्यादा कैपिटल पहले ही उठा के बैठा था। प्लस मैं ये कहूँगा कि भाई अभी ये थोड़ा इंटरेस्ट रेट भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इसलिए कोशिश कर रहे होगे कि चलो खुद से ही पैसा निकाल दे तो ज़्यादा अच्छा है। अगली खबर वॉरेन बफेट के बर्कशायर हैथवे की है, तो क्वार्टर टू का जो नेट लॉस है वो 12.77 बिलियन तक पहुंच गया। ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है अगर देखा जाए तो। और इसका रीज़न कहा जा रहा है एप्पल की जो शेयर प्राइसेस घटे हैं उसकी वजह से हो रहा है। इंश्योरेंस सेक्टर से उन्होंने पैसा कमाया है पर ओवरऑल लॉस में रहे हैं। मजे की बात यह है इनके पास में भी 157 बिलियन डॉलर से ज़्यादा कैश पड़ा है, जिसको अगर मार्केट के हाल बुरे होते हैं तो ये यूटिलाइज कर सकते हैं। अगली खबर वेदांता की है, तो भाई वो 1.25 बिलियन डॉलर रेस कर सकते हैं प्राइवेट लोन से 20% इंटरेस्ट रेट पे। बहुत बड़ा इंटरेस्ट रेट हो गया मेरे हिसाब से। बाकी अभी के टाइम पे इनको लोन नहीं मिल रहा होगा ना, इसलिए ऐसा हो रहा है, क्योंकि तीन बिलियन डॉलर का इन्होंने यूएस करेंसी का बॉन्ड ले रखा है जो कि दो साल के अंदर मैच्योर होने वाला है, तो उसी के चक्कर में शायद ये कोशिश कर रहे हैं कि भाई पैसा कहीं से कहीं से इकट्ठा कर लिया जाए। अब अगर हम बाईजूस की बात करके चले तो वो भी पैसा रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, एपिक को बेच सकते हैं वो 400 मिलियन डॉलर के अंदर, ताकि जो उनको पैसा चाहिए, जो उन्होंने 1.2 बिलियन डॉलर का लोन ले रखा है उसको वो चुका पाए। और मजे की बात समझाऊं, 500 मिलियन डॉलर के अंदर उन्होंने 2021 के अंदर इस कंपनी को खरीदा था और सोचा था कि हम बढ़ाएंगे, पर एक्चुअली 100 मिलियन डॉलर का इतने सालों में उन्होंने लॉस भी ले लिया। अब अगर पॉजिटिव साइड्स की बात करके चले, जो क्राफ्टन इंडिया के सीईओ है उन्होंने बोला है कि भाई इंडिया टॉप 5 मार्केट में से है गेमर की अगर इंडस्ट्री की बात करके चले, जहां पर willingness टू पे, मतलब लोग गेमिंग इंडस्ट्री के अंदर पैसा देने के लिए तैयार है। यहाँ पे उन्होंने बोला है ये जो नंबर है 10% से नीचे है, मतलब 10% से भी कम इंडियंस है जो कि गेम खेलते हैं और वो गेम के ऊपर पैसा खर्च करना चाहते हैं, पर इंडिया के पास में नंबर है। क्राफ्टन की जो पूरी मार्केट है ना, यूजर बेस है, उसमें से टॉप 3 मार्केट के अंदर इंडिया आता है। ओवरऑल वो अपनी स्ट्रैटेजी से इंडिया को नहीं छोड़ना चाहते। बाकी अगर हम आईपीओस की बात करके चले तो इंडिया भाई ग्लोबल लीडर है नंबर ऑफ आईपीओस के अंदर 2023 के अंदर। इसका मतलब ये है इंडिया ने जो 170 आईपीओ निकाले हैं वो सबसे ज़्यादा है पूरी दुनिया के अंदर। ये नंबर बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम फिच की बात करके चले तो उन्होंने इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ फॉरकास्ट है उसको भी बढ़ा दिया है, 6.2% पे कर दिया है 5.5% से। अब अगर मिक्स News की बात करके चले तो भाई दिल्ली के अंदर Odd-even स्कीम वापसी आ रही है 13 नवंबर से, ताकि पॉल्यूशन को रोका जा सके। बाकी मुझे भाई ये देखो ना, पराली जो जल रही है उसको कंट्रोल करो, ना कि इसको करो। अभी तो कोई पटाखे नहीं फट रहे हैं, अभी तो तुम कह नहीं सकते कार का पॉल्यूशन हो रहा है।
पराली पहले ही हफ्ते डेढ़ हफ्ते पहले चलनी शुरू हो गई थी, उससे जो पॉल्यूशन आ रहा था और सबको पता था कि भाई अभी हल्की ठंड बढ़ेगी, वो जो पराली जल रही है आठ दस दिन के अंदर यहाँ Delhi में धुआं आएगा, उसके बाद सबके सब कहेंगे भाई दिवाली की वजह से हो रहा है, इसकी वजह से हो रहा है, उसकी वजह से हो रहा है। इसके ऊपर काम करना चाहिए ना गवर्नमेंट को मेरे हिसाब से। पर ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, अगर आप बाहर जा रहे हो ना तो आंखों में चुभन हो रही है पॉल्यूशन की वजह से, इतना बुरा हाल है। Delhi के बाद में फरीदाबाद आती है second worst air quality condition के अंदर। अगली खबर जियो की है, तो जियो का जो फोर जी फीचर फोन है ना, उसकी शिपमेंट तीन सौ परसेंट बढ़ती हुई दिखाई दी है भाई। ट्रिपल नाइन का इन्होंने फ़ोन निकाल रखा है फोर जी, जिसके अंदर यू पी आई भी एप्लीकेशंस भी है, तो बहुत सारे जो टीयर थ्री टीयर फोर वाले लोग हैं वो ले रहे हैं। बाकी मुझे लगता है इसके जो रिचार्जेस है वो भी सस्ते हैं। अगर आपको ऑफिस के लिए सेकेंडरी फ़ोन चाहिए ना तो ये फ़ोन कोई माड़ा नहीं है। अगर हम साउथ कोरिया की बात करके चले तो भाई उन्होंने सारे स्टॉक्स के ऊपर शॉर्ट सेलिंग को रोक दिया है जून 2024 तक, और ये बड़ी चीज़ है देखा जाए। मई 2021 के अंदर इन्होंने जो पहले बैन लगा रखा था उसको लिफ्ट किया था कुछ टाइम के लिए, उसके बाद भी फिर से लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब ये भी हो सकता है इनको लग रहा है मार्केट क्रैश कर सकती है, इसलिए शॉर्ट सेलिंग नहीं करने देंगे ताकि मार्केट को कंट्रोल किया जा सके। अगली खबर डिज्नी प्लस Hotstar की है, तो भाई तो चार करोड़ चालीस लाख के आसपास व्यूअर्स देख रहे थे इंडिया साउथ अफ्रीका का मैच Hotstar के ऊपर, और ये बहुत बड़ी चीज़ है। एक साइड पे Hotstar अपने आप को बेचने की कोशिश कर रहा है, दूसरी साइड पे भाई रिकॉर्ड तोड़ रहा है नंबर ऑफ कॉन्करेंट व्यूइंग के अंदर। और मेन बात ये है, ये जो साढ़े चार करोड़ के आसपास लोग हैं ना जो देख रहे हैं, कम से कम एक के ऊपर तीन से चार लोग भी देख रहे होते हैं। जैसे मैं अपने घर की बात करके चलो, हम टीवी के अंदर प्ले करते हैं तो हम तीन बंदे देख रहे होते हैं, मतलब कई बार तो मेरे घर भाई भाई सबके सब पूरी रिश्तेदारी बैठी होती है, हम सब बैठ के देख रहे हैं, आठ आठ सात सात बंदे देख रहे हैं एक ही टीवी के ऊपर। तो आपके घर में कितने देखते हैं, तो ताकि हम एवरेज निकाल सके कि कितने लोग देख रहे थे एक्चुअली मैच को। बाकी एक और इंडस्ट्री है जो इंडिया के अंदर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, वो है एग फ्रीजिंग इंडस्ट्री। और ये कहा जा रहा है आने वाले दस साल के अंदर पच्चीस हज़ार करोड़ के ऊपर पहुंच जाएगी। और जिनको नहीं पता एग फ्रीजिंग क्या होती है, आप अपने एग्स को, मतलब जो स्पर्म्स होते हैं मेल के और फीमेल के, उसको आप प्रिजर्व करके रख सकते हो ताकि कभी वो एज आती है जब आप बच्चे पैदा नहीं कर सकते तो उस टाइम पे आप उन एग्स का यूज़ करके अपने बच्चे पैदा कर सकते हो। तो ये आज के टाइम पे बहुत कॉमन प्रैक्टिस देखी जा रही है फीमेल्स के अंदर, क्योंकि आज के टाइम पे जो फीमेल्स है वो वर्किंग है और उनको बच्चे जल्दी नहीं चाहिए। बहुत सारी हमने हीरोइंस को भी देखा है थर्टी सिक्स थर्टी सेवन के हो गए हैं, उनके बच्चे नहीं हुए हैं। तो मेन बात यह है कि उन्होंने अपने एग फ्रीज करा रखे होते हैं ताकि बाद में फ्यूचर में जब जरूरत पड़े तो करा पाए। और आने वाले टाइम में हम ये चीज़ देखेंगे कॉमन होती हुई। बाकी मुझे पर्सनली लगता है यार इतनी लेट बच्चे नहीं करने चाहिए। अब ऑल दो मैं अपनी बात करके चलूँ तो मैंने भी तीस साल की उम्र में ही बेटी हुई थी, पर मुझे लगता है कि अगर मेरे पास ऑप्शन होता तो मैं इक्कीस बाईस के अंदर भी बच्चा कर सकता था। उस टाइम पे पर यह था कि हम पढ़ाई कर रहे थे, उस टाइम पे फाइनेंशियली कुछ थे नहीं, उस टाइम पे मेरे को मेरी वाइफ भी नहीं मिली थी। तो ये वाली चीज़ को अगर छोड़ दिया जाए तो मुझे लगता है कि जल्दी शादी कर लेनी चाहिए ताकि जब बच्चे बड़े हो ना तो तुम भी जवान ही हो, ताकि साथ में खेल सको, मज़े कर सको।
आज के टाइम पे लोग तीस तीस बत्तीस बत्तीस साल में बच्चे कर रहे हैं। यार तुम्हारा बच्चा जब अट्ठारह साल का होगा, तुम पचास पचपन के हो चुके हो, बुढ़े हो चुके हो, शरीर में उतनी ताकत नहीं होगी जितनी पहले हुआ करती थी, तो तुम बहुत कुछ नहीं कर पाओगे अपने बच्चों के साथ में। ये मेरा ओपिनियन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ। अगली खबर, अक्टूबर के अंदर जो ऑटो की रिटेल सेल है वो आठ परसेंट घटती हुई दिखाई दी है। नवरात्रि की बात करके चले तो उसकी सेल अट्ठारह परसेंट बढ़ती हुई दिखाई दी है। अब मैं एक चीज़ यहाँ पे पूछना चाहूँगा कि भाई श्राद्धों के अंदर इन्होंने बहुत सारी सेलें निकाल रखी थी अमेजोन फ्लिपकार्ट ने, कितने लोगों ने लिया, कितने लोगों ने नहीं लिया? क्योंकि कहते हैं ना श्राद्धों में खरीदते नहीं है, पर अब इस बार तो बहुत सारे लोगों ने खरीदा है। बाकी अगर आप मार्केट की बात करके चले तो पॉजिटिव जाती हुई दिखाई दी है मार्केट। रीजन अगर मेजरली देखा जाए, यूएस का टेन ईयर यील्ड है वो 29 बेसिस पॉइंट बढ़ता हुआ दिखाई दिया था लास्ट वीक, उसी का इंपैक्ट दिखाई दे रहा है। बाकी ओवरऑल बहुत सारी चीज़ें ऊपर नीचे चल रही है। मार्केट ऊपर है, ठीक है, अच्छी बात है। बाकी कुछ नेगेटिव साइंस है मार्केट के अंदर जो कि मार्केट को नीचे दबाएगी आने वाले टाइम में। बाकी ये लोग हैं भाई जो हमारे सपोर्टर हैं, जिनकी वजह से डेली आप तक हम Businessnews ला पाते हैं। अब हम तीन पेज तक पहुंच गए हैं, ये नंबर बढ़ाओ यार और बढ़ो जल्दी से। अगर आप भी हमको सपोर्ट करना चाहते हैं तो नीचे ज्वाइन का बटन है, आप उसको दबा सकते हैं। बहुत ही नॉमिनल फीस है यार, और जान करके हमने कुछ जितना मिनिमम हो सकता है उतना रखा है। आप यहाँ पे दिखाई दे जाओगे, आपकी मार्केटिंग भी हो जाएगी। अब स्मार्टली सोचोगे तो अगर आप ब्रांड है तुम्हारा कोई, तो उसका नाम का यूट्यूब चैनल बना के तुम यहाँ पे ला सकते हो, और मैं हमेशा दिखाता हूँ तो तुम्हारी मार्केटिंग भी हो सकती है। तो इसी के साथ आज की Businessnews खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, गुड हाफिज, गुड मॉर्निंग आपको जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।